हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की फिजिक्स का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर gravitation, इस gravitation चैप्टर का कोई टॉपिक डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बल्कि इस चैप्टर के लिए जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं ना, उन सभी न्यूमेरिकल्स को कवर करने वाले फॉर्मूले को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, और अप्रॉक्स कितने फॉर्मूले आपको मालूम होने चाहिए? फोर, फोर बेसिक फॉर्मूले। तो अगर आप उन चार फॉर्मूले को समझना चाहते हैं, कौन से चार फॉर्मूले हैं, उसमें क्या-क्या फिजिकल क्वांटिटी है, क्या उनकी एसआई यूनिट होती है, ये सारी चीज़ें समझना चाहते हैं तो वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज, और ये आपका अपना favourite channel science world by Tushar sir. Start करते हैं आज की वीडियो का topic most important formulas for class ninth chapter gravitation. चलिए सबसे पहले तो फॉर्मूले को नोट करते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं gravitation चैप्टर के लिए। लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि भाई फिजिकल क्वांटिटी जो हम यूज कर रहे हैं फॉर्मूले में, उनकी एसआई यूनिट क्या होनी चाहिए। ठीक है, चलिए सबसे पहला फॉर्मूला देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है gravitation चैप्टर के लिए, वो है force is equal to mass into gravity. ठीक है, force is equal to mass into gravity. यहां पर F क्या है? फोर्स, M क्या है? किसी ऑब्जेक्ट का मास, और G क्या है? ग्रेविटी। क्लियर? इसी से मिलता जुलता एक और फार्मूला भी आपने शायद देखा होगा, यहीं लिख देता हूं मैं इसको, यहां नोट कर लेते हैं, F is equal to M A. ठीक है, याद आ गया होगा आपको। वैसे force and laws of motion था ना फर्स्ट टर्म के अंदर नाइन्थ में, तो वहां इसका जिक्र आता है force is equal to mass into acceleration. क्या बोलते हैं इसको? ए को एक्सेलरेशन। एरिया नहीं है ये, क्या है ये? एक्सेलरेशन। ठीक है, तो याद रखिएगा। अब ये जो फॉर्मूला है ना, इसी को यहाँ पर चेंज किया हुआ है। यहाँ पर क्या बोल रहे हैं? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब जी सिंबल से इसे डिनोट किया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट नंबर सेकंड फॉर्मूला वो है capital F is equal to G M one M two divide by R square. बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, बल्कि एनसीईआरटी के जो एक्सेस क्वेश्चंस है ना, उसमें भी आपको कुछ ऐसे न्यूमेरिकल मिलेंगे जिसमें इस फार्मूले का इस्तेमाल किया जा रहा है। एफ क्या है यहाँ पर? ग्रेविटेशनल फोर्स। जी क्या है यहाँ पर? Gravitational force constant. M one M two दो ऑब्जेक्ट का मास है, पहले ऑब्जेक्ट का मास, दूसरे ऑब्जेक्ट का मास, उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो आर है। नेक्स्ट नंबर थर्ड पर आता है small g is equal to G M अपॉन में आर स्क्वायर, ठीक है। Gravity, gravitational constant, mass of an object, distance between two object. तो ये आपका है नंबर थर्ड फार्मूला। अब नंबर फोर्थ पर है जो इसी फॉर्मूले को चेंज करके बनाया गया, और वो क्या है, G is equal to G M E divide by R E का स्क्वायर, ठीक है, आर ई का स्क्वायर। अब यहाँ पर स्मॉल जी क्या है, ग्रेविटी, कैपिटल जी क्या है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, और एम ई क्या है, मास ऑफ अर्थ, और आर ई क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ, है ना, सिंपल सा है। तो ये चार फार्मूले हैं, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। अगर हम इन चार फार्मूले को अच्छे से तैयार कर लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आई थिंक आप मैक्सिमम न्यूमेरिकल्स को कवर कर सकते हैं gravitation चैप्टर के। कुछ बेसिक फार्मूले और भी होते हैं जो पुराने आपने पहले पढ़े हैं, वो भी इसमें शामिल कर सकते हैं आप, जैसे कि, अ, V square minus U square is equal to two A S, है ना। तो वहाँ पे टू ए एस जो था उसको थोड़ा सा सिंबल्स चेंज कर देने होते हैं, टू जी एच कर देते हैं उसको, है ना, क्योंकि ए मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में वो चेंज हो जाएगा। और बाकी एस जो है उसे आपने एच से रिप्लेस कर दिया है, हाइट से रिप्लेस कर दिया है, तो सिंपल सा है। तो ये चार फार्मूले आपको समझ आ गए। अब इनकी एक बार यूनिट्स देख लेते हैं। एफ न्यूटन, एम किलोग्राम, ये यूनिट्स बता रहा हूँ मैं आपको। जी क्या होता है, ग्रेविटी, ग्रेविटी के लिए क्या यूज करते हैं, metre per second square. Same यहाँ पर एफ आ रहा है, वो तो सब सेम ही है। कैपिटल जी के लिए क्या यूज करेंगे, newton metre square per K G square, ठीक है। और आर डिस्टेंस है तो उसको मीटर में लेके चलिएगा आप। बाकी यहाँ पर भी सब सिंबल सेम है, बस यही यहाँ पर ऐसा यूनिट है, क्योंकि फिजिकल क्वांटिटी आई थिंक इसमें रिपीट ज़्यादा हो रही है ना, तो आप देख पा रहे हैं। तो ये चार सिंपल से इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं gravitation चैप्टर के लिए। तो आई थिंक आपको ये जो चारों फार्मूले बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, क्या क्या इनकी फिजिकल क्वांटिटी, उनका नाम क्या होना चाहिए और क्या उनकी एसआई यूनिट होती है, ये सारी चीज़ अगर आपको अच्छे से क्लियर हो गई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।